हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका अपने चैनल G&Dvlogs में आपका स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और हेल्दी होंगे। गाइस, आज मैं आपको जिस प्लांट के बारे में बताने जा रही हूँ वह है karripatta, जिसको हम मीठी नीम भी कहते हैं। ये एक तरह का मेडिसिनल प्लांट है और कहीं कई बीमारियों में काम आता है। करी पत्ते के छोटे-छोटे प्लांट बहुत ज़्यादा लग गए हैं, इसीलिए मैं इसको आपको गमले में repotting करना सिखाऊंगी। गाइस, करी पत्ते का पौधा घर में ज़रूर लगाना चाहिए। ये हमारी आंखों की रोशनी को तो बढ़ाता ही है, बल्कि हमारे बालों को भी काला और घना करने में हेल्प करता है। इसमें इतनी सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जैसे कि कैल्शियम, आयरन, बीटा कैरोटीन, ये भरपूर मात्रा में मिलते हैं। ये एक सदाबहार प्लांट है। चाहे हम इसे कटिंग से लगा लें, चाहे बीज से और चाहे जड़ से, ये तीनों तरह लग सकता है। और फेब और मार्च में ज़्यादातर ये लगाए जाते हैं क्योंकि अक्टूबर तक ये बहुत अच्छे से ग्रो कर लेते हैं, क्योंकि नवंबर, दिसंबर, जनवरी में ये अपनी डोरमेंसी की स्टेज में पहुंच जाते हैं। इसमें हमें इसकी बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ती है, पर फिर भी गाइस ये बड़े आराम से, अ, pot में, अ, ग्रो कर जाता है। इसके लिए जो हमें टेम्परेचर चाहिए होता है वो 15 डिग्री सेल्सियस से लेके 35 डिग्री सेल्सियस के बीच में होना चाहिए। ना ज़्यादा टेम्परेचर हाई होना चाहिए और ना ही ज़्यादा इसमें टेम्परेचर लो होना चाहिए। आपको पता ही है, यदि आपको टेम्परेचर हाई, जैसे इस टाइम नॉर्थ इंडिया में बहुत गर्मी पड़ रही है तो टेम्परेचर हाई है तो आप इसको शेड में रख सकते हैं। और यदि टेम्परेचर लो होता है तब भी हमें इसको शेड में रखना चाहिए ताकि इसमें ओस वगैरह ना गिरे। वैसे ये गाइज आउटडोर प्लांट है। यदि आपके गार्डन में बहुत ज़्यादा धूप आ रही है तो आप इसको 3-4 घंटे की धूप दिखाकर इसे आप अंदर रख सकते हैं। यदि आप बिगनर हो तो आप मिट्टी में, सीमेंट के pot में इसको ग्रो करो या मिट्टी के pot में ग्रो करो। पत्ते की मिट्टी बनाने के लिए आधा भाग मिट्टी लेनी है, 1/4 सैंड और 1/4 हमने इसमें वर्मी कंपोस्ट लेना है, या फिर आप काउ डंग भी ले सकते हैं। इनको अच्छे से मिलाकर इसमें से आपने वेस्ट मटेरियल को निकाल लेना है, जैसे कि छोटे-छोटे पत्थर होते हैं। इनको निकाल कर हमने एक फाइन मटेरियल तैयार कर लेना है और इसको हमने pot में भर लेना है। कम से कम इसके लिए हमें 10 इंच का pot लेना चाहिए। ये 10 इंच के pot में या इससे बड़े pot में बहुत अच्छे से ग्रो करेगा, क्योंकि karripatta का जो पौधा होता है वो बहुत अच्छे से फैलता है। बार-बार repotting करने से बचने के लिए हमें इसका pot बड़ा लेना चाहिए। और इसकी जड़ों में हम दालचीनी पाउडर, हल्दी का पाउडर भी डाल सकते हैं, क्योंकि ये उसकी जड़ों को फंगस से बचाएगा। क्योंकि हल्दी और दालचीनी पाउडर में एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं जो कि इसके जड़ों को फंगस से बचाती हैं। इसमें जो पानी है वो आप अपने अनुसार दे सकती हैं। यदि इसकी pot की जो मिट्टी सूखी हुई है तो आप इसमें पानी दे दीजिए। यदि मिट्टी में नमी है तो आप इसमें पानी कम डालें। और वीक में एक बार आपने इसकी गुड़ाई ज़रूर करनी है। हर दो महीने में एक बार आप इसकी गुड़ाई करके इसमें कंपोस्ट डाल सकते हैं और फिर इसमें थोड़ा सा पानी डाल दें। इसके लिए आप अपने घर में बने हुए जो फल होते हैं और सब्जियां होती हैं, इनके जो छिलके होते हैं, उसकी कंपोस्ट को भी यूज़ कर सकते हैं। और या फिर आप जो घर में छाछ होती है, एक लीटर पानी में आधा ग्लास छाछ डालकर उसे बनाकर आप एक महीने में एक बार इसके pot में डाल सकती हैं। तो गाइज़, ये थी karripatta की पूरी जानकारी। आपको ये वीडियो कैसी लगी कृपया आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करना और अपना और अपने प्रियों का ध्यान आप इसी तरह रखना। Okay, bye bye.